Hello students, in the last video we have completed time variant and time invariant system. Now in this video we will study causal and non causal system. Okay, so आज की वीडियो में हम कवर करेंगे causal and non causal system. So mathematical analysis देखने से पहले हमें डेफिनेशन अंडरस्टैंड करनी होगी, what is causal system and what is non causal system. So causal system आपका क्या होता है? अगर मान लीजिए जो आपका रिस्पॉन्स है या आउटपुट है सिस्टम का, डिपेंड करता है only past and present inputs पर। Okay, past and present inputs पर, that is no future input. अगर आपके रिस्पॉन्स में कोई भी फ्यूचर इनपुट नहीं आता है, आपका रिस्पॉन्स अगर किसी फ्यूचर इनपुट पर डिपेंड नहीं करता है, वो पास्ट पर भी कर सकता है, प्रेजेंट पे भी कर सकता है या दोनों पे भी कर सकता है, it's okay, but उसे फ्यूचर पर डिपेंड नहीं करना है, फ्यूचर इनपुट पर, तो उसे हम कहते हैं causal system. Non causal simple है। अब आपका अगर आपका रिस्पॉन्स फ्यूचर इनपुट पर डिपेंड कर गया, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखिएगा। हो सकता है कि आपके रिस्पॉन्स, आपके आउटपुट के इक्वेशन में वन थाउजेंड टर्म्स हो, जिसमें से नाइन नाइंटी नाइन टर्म्स जो हैं वो प्रेजेंट एंड पास्ट इनपुट ही हैं, बट अगर एक टर्म भी फ्यूचर इनपुट वाला हुआ तो ये समझ लीजिए कि वो सिस्टम क्या हो जाएगा, non causal हो जाएगा। क्लियर है अच्छे से? तो अब अगर मैं इसका मैथमेटिकल एनालिसिस देखूं यहां पर, तो इसका मैथमेटिकल एनालिसिस मैं आपको एक एग्जांपल से क्लियर करता हूं। सपोज करिए वाई टी जो है आपका वो है six x t plus seven. Okay, आपको सिर्फ क्या देखना है यहां पर, ध्यान से समझिएगा, आपको सिर्फ वाई टी को देखना है और सिर्फ और सिर्फ एक्स टी को। बाकी जो भी टर्म्स हैं, चाहे वो टी का टर्म हो या टी स्क्वायर का टर्म हो, आपको कोई मतलब नहीं है। आपको सिर्फ एक्स वाले टी से मतलब है और वाई वाले टी से मतलब है, that's it. अब आप देखिए, सपोज करिए अगर आप वाई जीरो निकालना चाहते हैं तो क्या आएगा, six x zero plus seven. मतलब अगर आपको जीरो टाइम पर आउटपुट चाहिए तो आपको जीरो टाइम पर इनपुट चाहिए, ठीक है ना, मतलब प्रेजेंट इनपुट चाहिए। अगर आप सपोज करिए y hundred करेंगे तो सिक्स एक्स हंड्रेड हो जाएगा। तो अगर आपको हंड्रेड टाइम पर आउटपुट चाहिए तो उसके लिए हंड्रेड टाइम पर इनपुट चाहिए। तो यहां पर देखिए ना, y भी t है, x भी t है, तो ऑलवेज वो प्रेजेंट पर ही डिपेंड करेगा, तो क्या हो जाएगा आपका कॉजल। क्लियर है अच्छे से? नाउ एक और एग्जांपल ध्यान से समझिए।
सपोज करिए आपको yt दिया हुआ है six x four minus t plus seven. Okay, अब आप देखिए, मान लीजिए आप y zero calculate करते हैं तो किस पे डिपेंड करेगा, six x four plus seven. मतलब अगर आप आउटपुट को जीरो टाइम पे कैलकुलेट करते हैं तो आपको इनपुट चाहिए फोर टाइम पर, that is a future input, ठीक है ना। आउटपुट जीरो पर है, जीरो के रेस्पेक्ट में फोर क्या है आपका फ्यूचर इनपुट। तो वैसे तो आप बहुत सारे एग्जाम्पल लेके देख सकते हैं, जैसे सपोज करिए अगर आप कैलकुलेट करते हैं y ten तो ये कितना आ जाएगा six x four minus ten कितना होता है माइनस सिक्स, ठीक है ना। तो आप बोलेंगे आप आउटपुट निकाल रहे हैं t equal to ten पर, टाइम टेन पर, और आपको इनपुट चाहिए माइनस सिक्स पर, तो टेन के रेस्पेक्ट में माइनस सिक्स तो पास्ट या प्रेजेंट ही हो सकता है, मैक्सिमम पास्ट ही होगा, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन पास्ट या प्रेजेंट की कैटेगरी में ही आ रहा है, फ्यूचर की कैटेगरी में तो नहीं आ रहा। टेन आपका फ्यूचर होगा माइनस सिक्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है ना, लेकिन माइनस सिक्स क्या है आपका पास्ट है। तो फिर आप बोलेंगे एक इक्वेशन में कॉजल दिख रहा है, एक इक्वेशन में non causal दिख रहा था वाई जीरो वाले में, पर मैंने आपको क्या सिखाया है कि किसी भी एक कंडीशन के लिए अगर non causal प्रूव हो गया तो आप ओवरऑल आंसर क्या लिखने वाले हैं, non causal, ठीक है, क्लियर है अच्छे से। नाउ अब आप सपोज करिए yt आपको दिया है यहां पर एग्जांपल नेक्स्ट, yt दिया है x of cos t, okay, तो यहां पर आप कैसे सॉल्व करेंगे। अब देखिए आपका जो टाइम है वो cos t के फॉर्म में आपको दिया है, x के अंदर cos t है, तो आप देखिए यहां पर अगर आप t equal to zero के लिए चेक करने जाएं तो y zero कितना हो जाएगा x, cos zero क्या होता है आपका वन होता है, तो ये तो यहीं पर प्रूव हो गया कि non causal है, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर देखिए टाइम जीरो पर आप आउटपुट चाहते हैं और आपको टाइम वन पर इनपुट चाहिए, तो क्या और कुछ करने की जरूरत है हमें? अब अगर एक कंडीशन के लिए भी प्रूव हो गया non causal, so we will write the answer non causal, clear. Now एक और एग्जांपल देखिए इसी साइन कॉस वाले टर्म में, मान लीजिए x of sign t है, तो उस केस में आप क्या चेक करेंगे, अगर आप t equal to zero पर चेक करें तो y zero, sine zero क्या होता है जीरो, तो यहां तो प्रूव नहीं हुआ non causal, एक एग्जाम्पल से प्रूव नहीं हो पाया, जीरो पर जीरो है मतलब प्रेजेंट। कुछ और एग्जाम्पल लीजिए, टाइम की कुछ और वैल्यू लीजिए, अब देखिए यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात है, आप टाइम की value one two three four five six मत लीजिए, क्योंकि आपको sine one two three four five six के लिए कैलकुलेटर की जरूरत पड़ेगी। आप क्या करिए, साइन की ऐसी वैल्यूज कंसीडर करिए, मतलब टी की ऐसी वैल्यू लीजिए जिसके लिए साइन टी आपको पता हो। जैसे मान लीजिए अगर मैं साइन नाइंटी चाहता हूं तो साइन नाइंटी मुझे पता होता है, साइन फोर्टी फाइव मुझे पता होता है, तो ऐसी वैल्यूज आप कंसीडर करिए। तो मान लीजिए टी की वैल्यू लेता हूं मैं पाई बाय टू, तो साइन नाइंटी क्या होता है वन, तो क्या हो जाएगा ये एक्स वन। अब आपका पाई क्या होता है, पाई होता है three point one four approx, तो आपका पाई बाय टू क्या होगा, वन पॉइंट फाइव से ज्यादा होगा, ठीक है ना, one point five seven approx. तो one point five seven that is pi by two, और वन क्या है आपका, वन जो है वो पाई बाय टू से लेस होगा। इसका मतलब जो आपको इनपुट चाहिए वो पास्ट इनपुट चाहिए आपको। तो यहां तक तो कॉजल ही प्रूव हो रहा है। अब अगर बात करूं y पाई की, तो पाई मतलब approx three point one four, तो साइन पाई क्या होता है जीरो, तो ऑब्वियस सी बात है जीरो जो है वो पाई के रेस्पेक्ट में फिर से क्या है, पास्ट है। तो यहां पर भी आप क्या बोलेंगे कि पास्ट इनपुट ही चाहिए। तो ये सिस्टम तो आपको कॉजल दिख रहा है, ठीक है ना। तो क्या ये वाकई कॉजल होगा कि हम और कुछ भी चेक कर सकते हैं? क्योंकि आपको पता है कि अगर हंड्रेड तरीकों से भी कॉजल आ जाए, लेकिन अगर एक तरीके से भी non causal आया तो सिस्टम non causal बन जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिए एक और पॉइंट आप, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इस causal and non causal के एनालिसिस का, ऑलवेज नेगेटिव वैल्यू पर भी चेक करिए। अगर मैं y of minus pi निकालूं तो sine minus one eighty zero ही होता है ना, तो कितना हो जाएगा आपका x of zero. इसका मतलब अगर आप माइनस पाई टाइम पर या minus three point one four time पर आउटपुट चाहते हैं तो आपको इनपुट चाहिए जीरो टाइम पर, तो ये क्या हो जाएगा आपका, पाई मतलब क्या है minus three point one four, आपको minus three point one four पर आउटपुट चाहिए और जीरो टाइम पे इनपुट चाहिए, तो जीरो क्या होगा आपका minus three point one four के रेस्पेक्ट में फ्यूचर, तो सिस्टम आपका क्या हो जाएगा non causal. आप देख सकते हैं इन स्टार्ट के तीन एग्जाम्पल से आपको दिख रहा था कि कॉजल है, लेकिन एक्चुअल में क्या था सिस्टम आपका non causal. तो ध्यान रखिएगा ये काफी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल था आपके लिए कि आपको नेगेटिव वैल्यूज के लिए भी चेक करना है, सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज को देखकर आंसर नहीं बोलना है। ओके, क्लियर है अच्छे से। Now next example आप देखिए, सपोज करिए आप वाई टी करते six x t square plus seven, तो यहां पर देखिए आप वाई जीरो ये हो जाता six x zero plus seven, ठीक है, आपका प्रेजेंट पर डिपेंड कर रहा है। मान लीजिए अब आप निकालते वाई टू, तो ये क्या हो जाता six x four plus seven, मतलब आपको फ्यूचर इनपुट चाहिए, ठीक है ना, टू के रेस्पेक्ट में फोर क्या होगा फ्यूचर, तो आप क्या बोल देंगे non causal. क्लियर है अच्छे से। तो इस तरीके से आप कॉजल या non causal बहुत आराम से बता सकते हैं इन इन सिंपल एग्जांपल्स के लिए।
अब मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल को डिफिकल्ट करता हूं, ठीक है, आपके लिए एक दो क्वेश्चन डिस्क्रीट के लेता हूं जहां पर आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि आपका सिस्टम कॉजल है कि non causal है। सपोज करिए एक एग्जांपल मैं आपके लिए ले रहा हूं यहां पर, y n is equal to sigma k is equal to n to n naught x k। Okay, यहां पर ध्यान रखिएगा जो k है वो आपका समेशन का वेरिएबल है सिर्फ, ठीक है। तो यहां पर अब अगर मैं कैलकुलेट करने के लिए जाऊं आपके लिए कि सिस्टम कॉजल है कि non causal, तो आप देखिए अगर मैं यहां पर वाई वन निकालने जाऊं, यहां पर आपको समझना होगा कि क्वेश्चन में जो एन not है वो एनी कांस्टेंट है, कुछ भी हो सकता है। वाई वन निकालने जाऊं तो ये कितना हो जाएगा आपका, मान लीजिए आपकी एन not की वैल्यू टू है, ओके, तो क्या हो जाएगा वन से टू, मतलब क्या आ जाएगा आपका x one x two. Okay, n naught तो कांस्टेंट है ना, n naught can be any value, और अगर n naught can be any value है, सपोज करिए एन not आपकी टेन है, तो अगर आप वाई टू निकाल रहे हैं तो आपको टू टू टेन तक तो जाना ही पड़ेगा। बात समझ में आ रही है ना? तो इसका मतलब हर हाल में जो आपका सिस्टम है वो क्या हो जाएगा, non causal ही हो जाएगा। N naught can be anything, ठीक है ना, तो system will be non causal. हाँ, अगर आपका एन not N से लेस होता तो चांसेस थी कि सिस्टम क्या होता, कॉजल होता, but n naught can be any value, तो यहां पर सिस्टम क्या हो जाएगा आपका, non causal. ओके, यहां पर आपको समेशन करना था, आपको निकालना था वाई वन, मतलब एन की value one, n naught can be anything, मैंने एग्जांपल ले लिया n naught equal to two, तो क्या क्या निकालना पड़ता, लिमिट क्या होती वन से टू, तो x one plus x two. Okay, एक और एग्जांपल आप देखिए, सपोज करिए वाई एन है आपका sigma k equal to n minus n naught n plus n naught x k, again n naught is the any constant, ठीक है। सपोज करिए मैं एन not की वैल्यू फिर से एग्जांपल के लिए आप कुछ भी कंसीडर करिए, आपको सिर्फ ये प्रूव करना है कि कॉजल है कि non causal. मैं टू ले रहा हूं फिर से, तो मान लीजिए अब मुझे वाई वन निकालना है, वाई वन क्या हो जाएगा देखिए, एन वन है, एन not to है, तो one minus two minus one, तो लिमिट क्या हो जाएगी k equal to minus one n plus n naught three x k. Okay, तो क्या आ जाएगा answer, x minus one plus x one plus x two, ठीक है, और लास्ट क्या आ जाएगा प्लस एक्स थ्री। क्लियर है अच्छे से आपके लिए? तो यहां पर अगर आप देखते हैं तो आप क्लियरली यहां पर देख सकते हैं कि आपका जो आउटपुट है वो आप निकाल रहे हैं टाइम n equal to one पर, लेकिन जो आपका इनपुट है, जो आपको इनपुट चाहिए वो n equal to minus one पर चाहिए, वन पर चाहिए, टू पर चाहिए और थ्री पर चाहिए। इसका मतलब आपको पास्ट और प्रेजेंट इनपुट तो चाहिए, लेकिन साथ साथ में आपको फ्यूचर इनपुट्स भी चाहिए। इसका मतलब सिस्टम क्या हो जाएगा आपका, non causal हो जाएगा। क्लियर है अच्छे से? नाउ एक और एग्जांपल आप समझने की कोशिश करिए। देखिए यहां पर एग्जांपल है y n sigma k equal to minus infinity to n x k. Okay, इसको देखिए, यहां पर मान लीजिए मैं निकालता हूं वाई वन, तो वाई वन क्या हो जाएगा, k equal to minus infinity to one x k. तो ऑब्वियस सी बात है आप k की वैल्यू माइनस इंफिनिटी से लेकर अप टू कहां तक जाएंगे, वन तक, ठीक है ना। मतलब क्या आ जाएगा, x of minus infinity dash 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 x of minus two plus x of minus one plus x of zero plus x of one. तो मैक्सिमम वैल्यू कहां तक गई आपकी, वन के लिए गई। मतलब जो आउटपुट है वाई वन, ठीक है ना, वो आपका पास्ट और प्रेजेंट दोनों इनपुट पर डिपेंड कर रहा है, फ्यूचर पे नहीं किया इस एग्जाम्पल के लिए। मान लीजिए अगर मैं वाई टेन ले लूं तो तब भी देखिए ना, माइनस इंफिनिटी से टेन तक ही जाएगा ये लिमिट आपकी लोअर लिमिट माइनस इन्फिनाइट है ना और अपर एन है, तो मैक्सिमम ये एन तक ही जा सकता है। तो हर हाल में ये सिस्टम क्या होगा आपका, कॉजल ही होने वाला है। आप कोई भी एग्जांपल लेके देख लीजिए, this system will be causal. Okay, clear है अच्छे से? नाउ अब अगर मैं यहां पर नेक्स्ट एग्जांपल की आपके लिए बात करूं, सपोज करिए वाई एन आपको दिया है sigma k equal to zero to n है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन क्या था, माइनस इन्फिनाइट टू एन बोला था k की वैल्यू, यहां पर मैं बोल रहा हूं k की वैल्यू आपकी जीरो टू एन है। तो अब आपको देखना है क्या ये सिस्टम कॉजल है कि non causal. मान लीजिए अगर मैं यहां पर वाई वन निकालूं तो क्या आ जाएगा, k equal to zero to one, okay, x k, तो क्या आएगा answer, x zero plus x one. तो आप बोलेंगे यहां पर भी तो एन तक ही जाना है, तो मैक्सिमम तो आपका वन ही आना है वाई वन के केस में, या एन की वैल्यू टू है तो वाई टू के केस पे टू ही आना है, तो ये भी तो कॉजल ही होगा। लेकिन एक काम करिए आप, अगर आप एक नेगेटिव वैल्यू देखें यहां पर y of minus one, मतलब अगर n की वैल्यू माइनस वन होती तो क्या हो जाता आपका limit k equal to zero to minus one x k, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, ये कभी मत सोचना कि अपर लिमिट हमेशा ज्यादा वैल्यू होगी और लोअर लिमिट हमेशा कम वैल्यू होगी, ऐसा नहीं है।
अगर आप माइनस साइन कॉमन लेते हैं इंटीग्रेशन या समेशन से तो लोअर लिमिट अपर लिमिट आपकी चेंज हो जाती है, ठीक है। तो उस बात के लिए वरी मत करिए, आपको कहीं भी नहीं लिखा गया है कि आप n की वैल्यू नेगेटिव नहीं ले सकते, तो आपको n की नेगेटिव वैल्यू के लिए भी चेक करना ही करना है, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर क्या होगा, x zero plus x of minus one. तो आप देखिए यहां पर जो माइनस वन वाला आउटपुट है, मतलब अगर आप माइनस वन टाइम पर आउटपुट निकालना चाहते हैं तो वो माइनस वन वाले इनपुट पर डिपेंड तो कर रहा है, लेकिन साथ साथ में वो n equal to zero x zero input पर भी डिपेंड कर रहा है। मतलब आपको जीरो टाइम पर इनपुट चाहिए, तो माइनस वन के रेस्पेक्ट में जीरो टाइम क्या हो जाएगा आपका फ्यूचर, तो ये सिस्टम क्या हो जाएगा, non causal. क्लियर है अच्छे से? तो यहां ध्यान दीजिएगा, n की वैल्यू आप पॉजिटिव नेगेटिव दोनों लेके हमेशा चेक करिए। t के लिए भी सेम केस है, always take positive as well as negative value. यहां पर एक और पॉइंट देखिए लास्ट क्वेश्चन में, फिर आप बोलेंगे लास्ट क्वेश्चन में मैंने नेगेटिव वैल्यू क्यों नहीं चेक की, लास्ट क्वेश्चन में भी तो ये हो सकता था। तो आप देखिए लास्ट क्वेश्चन में अगर आप माइनस वन रखते हैं n की वैल्यू, तब भी तो आप माइनस इन्फिनाइट से माइनस वन ही जाते हैं ना। चूंकि आपकी लोअर लिमिट माइनस इंफिनिटी थी तो आपने माइनस इंफिनिटी से सारे टर्म कवर कर लिए थे यहां पर। अगर आप n की वैल्यू रखते माइनस टू तो आप माइनस इन्फिनाइट से माइनस टू जाते, ठीक है ना। तो कोई भी वैल्यू आपकी n से बड़ी नहीं हो सकती थी। क्लियर है अच्छे से? चाहे आप n की नेगेटिव वैल्यू रखिए चाहे पॉजिटिव वैल्यू रखिए, मैक्सिमम जो इनपुट होगा वो प्रेजेंट इनपुट ही होगा, बाकी सारे पास्ट होंगे। कोई भी आपका फ्यूचर इनपुट होने का कोई चांस नहीं है यहां पर। क्लियर है? तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो कॉजल और non causal system for discrete time system. Okay, now मैं यहां पर एक और सिस्टम ले रहा हूं, that is called static and dynamic system. ठीक है, इस सिस्टम की हमें सिर्फ और सिर्फ डेफिनेशन देखनी है, और क्यों सिर्फ डेफिनेशन देखनी है, क्यों हमें न्यूमेरिकल प्रैक्टिस नहीं करने हैं सिस्टम के लिए, मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, स्टैटिक सिस्टम का मतलब होता है जो रिस्पॉन्स है आपका वो सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड करेगा। अगर पास्ट या फ्यूचर पे डिपेंड कर गया, ठीक है ना, अगर रिस्पॉन्स आपका पास्ट और फ्यूचर पे डिपेंड कर गया तो वो हो जाता है आपका dynamic system. ठीक है, तो बिल्कुल सेम एनालिसिस होगा जो आपने अभी कॉजल एंड Non causal के लिए किया हुआ है। अगर सिर्फ प्रेजेंट पे डिपेंड कर रहा है तो स्टैटिक, किसी भी पास्ट या फ्यूचर इनपुट पे डिपेंड कर गया तो डायनेमिक। इसका मतलब क्या है, आपने जितने भी एग्जाम्पल किए हुए हैं अभी कॉजल एंड Non causal के लिए, जहां जहां पर आपका non causal है मतलब आउटपुट डिपेंड कर रहा है फ्यूचर इनपुट पर, उसे चेक करने की जरूरत नहीं है, वो ऑलवेज आपका डायनेमिक ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि डायनेमिक पास्ट या फ्यूचर कुछ भी हो जाए इनपुट, सिस्टम डायनेमिक हो जाता है। लेकिन जो जो आपके कॉजल हैं, जहां जहां पर आपका आंसर कॉजल आया है, वो आपके लिए अब होमवर्क है। आपको क्या करना है, जो कॉजल है उसको चेक करना है कि वो आपके स्टैटिक हैं कि डायनेमिक है, ठीक है ना। कॉजल मींस वो पास्ट पर इनपुट पर डिपेंड कर सकता था और वो प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड कर सकता था। तो कॉजल सिस्टम में से जो जो आउटपुट आपके प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड कर रहे थे वो स्टैटिक हो जाएंगे, और कॉजल सिस्टम में जो जो आउटपुट आपके पास्ट इनपुट पर भी डिपेंड कर रहे थे या पास्ट इनपुट पर ही डिपेंड कर रहे थे वो आपके क्या हो जाएंगे, डायनेमिक हो जाएंगे, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा, भी का मतलब क्या है, हो सकता था वो प्रेजेंट पर भी कर रहे हो और पास्ट पर भी कर रहे हो, तब भी वो डायनेमिक होंगे। और ही का मतलब क्या है, हो सकता है वो सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड कर रहे हो, पास्ट पर, तब भी वो क्या होंगे, डायनेमिक ही होंगे। क्लियर है अच्छे से? तो ये आपको चेक कर लेना है कॉजल सिस्टम के लिए, और जितने भी आंसर हैं आपको निकालना है इसके लिए, और कोई भी डाउट हो तो आपको कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। इसके अलावा अगर आपको causal and non causal system में भी किसी भी कंसेप्ट में कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। ओके, और आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको स्टडी करवाऊंगा जो बाकी के रिमेनिंग सिस्टम्स हैं, like stable and unstable system, invertible and non invertible system and so on. Okay, thank you.